नमस्कार मैं हूं हरीश चावला और आप देख रहे हैं समा चार एक्सप्रेस खबर सबसे पहले च्छतिस गड़ से आ रही है च्छतिस गड़ के राज नंद गाउं में एक संसनी खेज हत्या का मामला सामने आया है हत्या की वारदात से आस पास के शेतर में दैशत का महल बन है हाला कि पुलिसने इस हद्दा के मामले में छे अरौपियों को भी काबू कि एक तर अरौपी ने पुलिस पूचताच के दुरान बताया कि उसने अपने चाचा के साथ हुई मारपीट का बद्ला लेने के लिए इन अरौपियों के साथ इस वारदात को अंजाम दिया था आपको बता दे कि राज नान्द गाम के कंचन बाग अटल अवास में परवेज कुरेशी नमक वेक्ति की बीती रात तेजधार हत्यार से हत्या कर दी गई थी। गटना की सूचना तुरंट पुलिस को दी गई। गटना की सूचना मिलते ही पुलिस मोके पर पहुँची। कि अरोपी के चाचा के साथ बीती एद के समय मारपीट हुई थी और साथ में गाली गलोच भी की गई थी। यह मारपी ट्वैगाली गलोच प्रवेज कुरेशी और राजा शिरिवास के द्वारा की गई थी जिसके चलते अन्ने अरोपियों के साथ मिलकर मुखे अरोपी ने इस गटना को अंजाम दे डाला उसने पुलिस पुछताच के दुरान यह भी कबूल किया कि उसने अपने थी अरोपियों के साथ मिलकर राजा शिरिवास की कार के साथ तोड़ फोर की थी वहीं पुलिस ने अरोपियों की निशान देई से गट्टा में प्रियों किये हत्यार भी परामत कर ली हैं वहां के पुलिस अधिक्षक डी श्रवन ने सारे मामले का खुलासा करते हुए बत अब अब इसमें हमने अभी सभी मुझरिमों को ग्रेपतार कर लिया है और अभी आगे नीमान से करवई कि जा रही है इसे पहले भी एक दो बार विवाद हो चुका था जिसको लेकर इस घटना को अंजाम दिया गया है ऐसे ही लेटल स्कुबरे पाने के लिए बल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल जोती गार्डन अजे बीडी बैंकेट्स एंटरप्राइब